दोस्तों, आज हम इस separator machine की मदद से इस मोबाइल के टच और डिस्प्ले को अलग करेंगे, यानी कि folder को खोलेंगे। अभी सबसे पहले इसे कि हमने टच और डिस्प्ले को निकालना है तो उससे पहले यहाँ पर इसके टेम्परेचर को हम सेट कर लेंगे। यहाँ पर टेम्पो वाला बटन दबाएंगे और यहाँ पर देखिए अभी इसका टेम्परेचर कितना है, इकतीस डिग्री है। लगभग हंड्रेड डिग्री जब इसका टेम्परेचर पहुँच जाएगा उसके बाद यहाँ पर टच खुलने की प्रोसेस स्टार्ट होगी। फ़िलहाल अभी यहाँ पर इसको ऑन करके इसके ऊपर मोबाइल रख के मैं छोड़ देता हूँ और हंड्रेड पे होने तक इसको रखे रहना है। तो यहाँ पर हंड्रेड डिग्री इसका तापमान हो गया है। अब यहाँ पर इसको कुछ देर रखने के बाद आप वैक्यूम को चालू कर लो। वैक्यूम को चालू करने के बाद ये हीट करना शुरू हो जाएगा। लगभग दो या तीन मिनट ये हीट होगा, उसके बाद आप इसको निकाल लो। और उसके बाद आपने क्या करना है, इसके पहले हमने folder को बाहर निकालना है। तो इस तरीके का एक प्लास्टिक का मोटा सा सॉरी पतला सा आप जो वाइंडिंग पेपर होता है वो ले लो और किनारे पर ज़्यादा अंदर नहीं करना वरना पत्ता कट सकता है, इसलिए बाहर ही बाहर को इस तरीके से खोल के इसको अलग कर लेना है। वैसे काफ़ी हीट हो रहा है, आसानी से खुल जाएगा और ओवर हीट मत करना वरना यहाँ पर इसका जो फ्रेम है वो जल सकता है, ठीक है, मोबाइल का फ्रेम जल सकता है। अब यहाँ पर देखिए इसका पत्ता इस साइड को है तो थोड़ा सा संभल के इधर खोलना है। बहुत सारे लोग जल्दबाजी में पत्ता भी काट देते हैं, इसलिए बहुत ही संभल के इसको करना है। अब यहाँ पर ये तो खुल चुका है और यहाँ पर खींच के मैं इसको खोल लेता हूँ क्योंकि हीट है ही और इसका ग्लू अभी ढीला है तो ये खुल जाएगा। अब यहाँ पर folder हमारे पास है। अब क्या करना है, टच और डिस्प्ले को हमने अलग करना है। अब यहाँ पर इसके टेम्परेचर को सेट कर लिया है, देखिए इक्यानबे पे है और धीरे धीरे हीट होते जाएगा। ये जो वायर है मेरे पास अभी तो इसका वायर नहीं है, लेकिन हैवल्स का जो वायर होता है जो घर की वायरिंग में यूज होता है उसमें बहुत सारे वायर होते हैं ना, उसमें एक वायर बहुत ही पतला एक या डेढ़ एम एम की जो वायर होती है उसके अंदर से वायर मैंने निकाली है। अब यहाँ पर देखिए मैं इसको निकालने की प्रोसेसिंग स्टार्ट करता हूँ एक कॉर्नर पे। टच और डिस्प्ले के बीच में इस वायर को फंसाते हुए हमने इसको खींचना है। देखिए ज़्यादा ज़ोर से नहीं खींचना है, आप धीरे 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 से इसको खींचेंगे। अब देखते जाइए मैं पहले इसको फिट कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पर देखिए मेरे पास वायर नहीं है इसलिए मैं इस जुगाड़ का इस्तेमाल कर रहा हूँ अपने रिस्क पे। आपके पास वायर है तो आप वायर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। वायर सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा, लेकिन यहाँ पर मेरे पास वायर नहीं है तो मैं इस ट्रिक का इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन इससे भी मेरा प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाता है। अब जो आप जिसका प्रेशर देंगे आप नीचे की ओर को देंगे, ऊपर डिस्प्ले की ओर को मत खींचिएगा वायर को, थोड़ा डाउन। और इधर उधर अब वायर को मूव करते हुए आपने नीचे को बढ़ाते जाना है, धीरे धीरे से बढ़ाते जाएंगे। यहाँ पर जो हैवल्स की वायर जो इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं, जो घर की वायरिंग में यूज है, वो थोड़ा सा कमज़ोर होती है, ये टूट जाएगी, इसलिए मैं बार बार एक दो एक दो वायर को और भी चेंज करते रहूँ करते रहूँगा। अगर आपके पास इसका वायर है तो उसी से आप निकालिएगा, ठीक है। ये रिस्क आप मत लीजिएगा, लेना चाहते तो बिल्कुल ले सकते हैं, रिस्क से ही कुछ नया सीखने के लिए मिलता है। तो चलिए फिर मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर लेता हूँ और इसके एंड पॉइंट पे ले चलता हूँ।
तो फाइनली टच और डिस्प्ले अलग हो चुकी है folder से। अभी यहाँ पर हीट हो रहा है तो इसको आप इस तरीके से छुड़ा सकते हैं। अगर ठंडा हो जाए तो फिर थोड़ा सा सख्त हो जाता है इसका ग्लू। फिलहाल जब तक हीट है तब तक आप इसको इस तरीके से छुड़ा सकते हैं, ठीक है। इसको ठंडा होने में लगभग एक मिनट लगता ही है। अच्छी तरीके से ठंडा होने में पाँच मिनट तो लगेगा ही, तब तक मैं इसके ग्लू को क्लीन कर ही लूँगा। तो यहाँ पर आसानी से क्लीन हो जाता है। फाइनली डिस्प्ले हमारी क्लीन हो चुकी है। आप क्लीनर का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको ग्लू थोड़ा हार्ड लग रहा हो तो। और यहाँ पर आप टच को क्लीन करना चाहे तो कर सकते हैं। वैसे टच ख़राब है, टच को चेंज करना ही है, तो क्लीन आपकी इच्छा है, आप करना चाहे तो कर सकते हैं। चलिए आपको बता देता हूँ इस तरीके से बहुत ही आसान है इसको भी क्लीन करना। यहाँ पर जो ग्लू है वो आसानी से छूट जाता है। ये देखिए बहुत ही प्यार से यहाँ पर छूट जाता है और टच बिल्कुल आपको क्लियर दिखाई देगी, ट्रांसपेरेंट बिल्कुल। कहीं पे भी आपको अगर हाँ आपको लगता है कि ग्लू वहाँ पर छूट नहीं रहा तो आप क्या करें, टच को जो है आपने क्या करना है, टच को थोड़ा सा क्लीन कर लेना पेट्रोल या फिर क्लीनर से, इतना हमेशा याद रखना। तो फाइनली हमारा काम हो चुका है और वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए। Good luck.